नमस्ते दोस्तों, मैं हूं जूही और आपके अपने चैनल जूही सिंह की दुनिया में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं एक बार फिर से आपके लिए कुछ यूज़फुल टिप्स एंड ट्रिक्स लेकर आई हूं, जिसको अपनाकर आप अपने घर और kitchen के काम को बिना घबराए बहुत ही आसानी से निपटा सकते। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, स्किप ना करें और अगर पसंद आए तो दोस्तों और परिवार के साथ शेयर करना ना भूलें। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं कि क्या है वो टिप्स एंड ट्रिक्स। पहला हमारा यूज़फुल टिप है दोस्तों, वो है माचिस को लेके। मौसम कोई सा भी हो, माचिस के साथ दिक्कत ये आती है, अगर हम इसे ज़रा सा भी संभाल कर ना रखें तो ये सॉफ्ट पड़ जाती है, इसमें नमी आ जाती है और कितना भी इसे जलाएं जलती नहीं है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक कांच का जार लेंगे छोटा सा, जिस हिसाब से माचिस की तीली हो उस हिसाब से कोई भी आप छोटा सा जार ले लें। उसके बाद माचिस की तीली निकाल कर इसे जार के अंदर डाल दें। उसके बाद माचिस के ऊपर जो ये होता है जिससे हम माचिस की तीली को जलाते हैं, इसको हमें दोनों साइड से कट कर लेना है। कट करने के बाद आप क्या करें, कोई भी डबल साइडेड टेप ले लें, जितना बड़ा आपका ये है उसी के हिसाब से आप इसे कट कर लें। कट करने के बाद आप डबल साइडेड टेप को इसी बॉटल के ऊपर इस तरह से पेस्ट कर दें और अब इसके ऊपर इसको भी हम पेस्ट कर देंगे। अब आपका काम और भी ज़्यादा आसान हो गया है। जो कांच की बॉटल है उसमें तो आपकी माचिस की तीली आ गई और जलाने के लिए भी आपको इसी बॉटल के ऊपर ये मिल जाएगा। अब आराम से आप पूजा घर में कहीं पर भी यूज़ करें, इससे ये सॉफ्ट भी नहीं पड़ेगी और इसके अंदर नमी भी नहीं आएगी। I hope कि आपको ये टिप पसंद आई हो। अगला टिप हमारा जो है दोस्तों वो है लहसुन को लेके। कई बार ऐसा होता है कि कोई ऐसी खास recipe होती है जिसमें हमें भुने हुए लहसुन की ज़रूरत होती है, फिर चाहे वो बैगन का भरता हो या फिर चोखा हो। लहसुन बहुत ही जल्दी और आसानी से भुन जाए, उसके लिए आप एक छोटा सा काम करें। आप क्या करें, जो विस्कर होता है उसी के अंदर लहसुन को इस तरह से आप फंसा दें। उसके बाद डायरेक्ट लहसुन को भून लें। वैसे आप कहें तो इसे तवा या कढ़ाई पर भी भून सकते हैं, लेकिन जितने में तवा या कढ़ाई गर्म होगा उतने में ये लहसुन भुनकर तैयार हो जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, कुछ ही मिनटों में लहसुन भुनकर तैयार हो गया है। अगला जो हमारा यूज़फुल टिप है दोस्तों वो है चाकू को लेके। अक्सर क्या होता है, चाकू का यूज़ हम लोग अपने घर में डेली करते हैं, जिससे कि इसकी जो धार होती है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। तो चाकू की धार को तेज करने के लिए आप एक छोटा सा काम करें। आप क्या करें, सबसे पहले चाकू को हल्का सा गर्म कर लें उसके बाद अगर आपके पास कोई भी मिट्टी का दीपक है, आप मिट्टी का दीपक लेकर उसके पीछे के साइड से आप चाकू को दो से तीन मिनट तक रगड़ लीजिए। ऐसा करने से आप देखेंगे चाकू की धार तेज हो जाएगी। अगला जो हमारा यूज़फुल टिप है दोस्तों, वो है प्याज को लेके। हमें क्या करना है, एक छोटे साइज का प्याज लेना है और इसके छिलके हटा लेने हैं। छिलके हटाने के बाद आपको क्या करना है, प्याज की ये जो लेयर है, एक एक लेयर आपको निकाल लेनी है। और हाँ दोस्तों, आप ये मेरी वीडियो किस जगह से देख रहे हैं, यानी कि आप मुझसे कहाँ से जुड़े हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं ताकि मुझे पता चले मेरी वीडियो कहाँ तक पहुँची। इस तरह से प्याज की आप ढेर सारी लेयर निकाल लें। उसके बाद हमें क्या करना है, हमें कोई भी टूथपेस्ट लेना है जो भी आप अपने घर में यूज़ करते हैं। टूथपेस्ट को ये जो प्याज की लेयर है इसी के ऊपर हमें अच्छे से लगा देना है। उसके बाद हमें एक सुई धागा लेना है और उसे हमें इसकी माला बना लेनी है। टूथपेस्ट और प्याज दोनों की जो स्मेल है बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है, तो आप इस तरह से एक एक करके इनकी माला बना लें। अब बात करें कि इनका हमें इस्तेमाल कहाँ और कैसे करना है, इसे आपको उस एरिया में टांग देना है जहाँ पर भी आपको लगता हो कि छिपकली बहुत ज़्यादा आती है। इस तरह से आप वहाँ पर टांग दें, छिपकली बिल्कुल गायब हो जाएगी। अगला हमारा यूज़फुल टिप है दोस्तों, हमारे घर में जो मिक्सी का जार होता है आजकल सभी के घर में यूज़ होता है, लेकिन जब इसका लगातार यूज़ करते हैं तो देखते हैं इसके अंदर बहुत ही गंदा स्मेल हो जाता है। इसको दूर करने के लिए आप क्या करें, जब भी रोटी बनाते हैं और रोटी बनने के बाद भी तवा काफ़ी देर तक गर्म होता है, तो आपको क्या करना है, गरम तवे के ऊपर मिक्सी जार को इस तरह से रख देना है, क्योंकि तवा गर्म है, आँच की वजह से जो भी स्मेल या फिर बैक्टीरिया है बिल्कुल गायब हो जाएगी। अगला हमारा जो यूज़फुल टिप है दोस्तों वो है दालों को लेके, फिर चाहे वो किसी भी तरह की दाल हो। मानसून में दाल को सेव करने के लिए इसमें थोड़ा सा नमक डाल दें, जो भी आप अपने घर में यूज़ करते हैं। नमक बहुत ही अच्छा प्रिजर्वेटिव का काम करता है, ये चीज़ों को ख़राब नहीं होने देता। और उसके बाद आप इसे स्टोर कर लें। बस कोई भी चीज़ बनाते वक्त इस बात का ध्यान रखें। अगला जो हमारा यूज़फुल टिप है दोस्तों, मेथी दाना का। रात में आप क्या करें, एक से डेढ़ चम्मच के करीब मेथी दाना को एक कप पानी में भिगो दें और सुबह खाली पेट इस पानी को छान कर पी लें। ये पानी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है, फिर चाहे आप डायबिटिक हो या आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम है तो उसके लिए तो ये रामबाण है। अगला जो हमारा यूज़फुल टिप है दोस्तों वो है कांच के बर्तनों को लेके।
इसका ज़्यादा समय तक इस्तेमाल करने से इनकी जो साइन है, जो चमक है, वो बिल्कुल गायब हो जाती है। तो इसके लिए आप एक छोटा सा काम करें, आप क्या करें, किसी एक बर्तन में पानी ले लें और इसी के अंदर एक चम्मच चाय पत्ती डाल दें। इसको अच्छे से उबाल लें और जब इसमें अच्छे से उबाल आ जाए तब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे साइड में रख देंगे अच्छे से ठंडा होने के लिए, क्योंकि हमें इसे अच्छे से ठंडा करने के बाद ही इस्तेमाल करना है। इसी पानी के अंदर हमें कांच के बर्तनों को डालकर दो से तीन मिनट तक ऐसे ही छोड़ देना है और उसके बाद आप साफ़ कर लें। आप यहाँ पर यूज़ की हुई चाय पत्ती का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप देखेंगे कांच के बर्तन बिल्कुल चमक जाएंगे। अगला जो हमारा यूज़फुल टिप है दोस्तों, वो है हरी मिर्च को लेके। अक्सर मार्केट से हम लोग ज़्यादा हरी मिर्च लाते हैं, इसे स्टोर करते हैं और ये जल्दी से ही ख़राब हो जाती है। तो ये जल्दी ख़राब ना हो, स्टोर करने से पहले एक बात का ध्यान रखें, जब भी आप मार्केट से हरी मिर्च लाएं तो सबसे पहले इनकी डंठी को तोड़कर हटा दें, उसके बाद आप स्टोर करें। आप देखेंगे हरी मिर्च आपकी काफ़ी लंबे समय तक चलेगी। अब बात करें, जब भी हम इसे काटते हैं तो आपने देखा होगा इसका पानी हाथों में लगता है, बहुत ज़्यादा जलन होता है। तो उससे बचने के लिए आप अपने kitchen में इस तरह से छोटी सी कैंची रख दें या फिर कोई एक फोक ले लें और इसी से मिर्ची पकड़ लें और उसके बाद आप मिर्ची को कट कर लें, आसानी से कट हो जाएगी। गलती से अगर आपके हाथों में मिर्ची का पानी लग गया है, आपके हाथों में जलन है, तो आप क्या करें, सरसों का तेल लगाकर हाथों में अच्छे से रब कर लें, उसके बाद वॉश कर लें। इसके जगह आप नींबू का रस भी ले सकते हैं। अगला जो हमारा यूज़फुल टिप है दोस्तों, अगर फर्श पे सॉस गिर जाए तो इसे साफ़ करने का सबसे आसान तरीका, कपड़े भी ना लगाएं तो इसके लिए क्या करें, एक प्लास्टिक ले लें और कोई इस तरह से चम्मच हो, कलछी हो, वो ले लें। प्लास्टिक के अंदर कलछी को इस तरह से डालकर कलछी को आगे बढ़ाते जाएं और धीरे-धीरे प्लास्टिक को खींचते जाएं। आप देखेंगे बहुत ही आसानी से सारा सॉस इस प्लास्टिक के ऊपर आ जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, कपड़े लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी और फर्श से हमने सॉस को साफ कर लिया है। अगला जो हमारा यूज़फुल टिप है दोस्तों, वो है अदरक। हम मार्केट से अदरक लेके आते हैं और उसको रख देते हैं तो जल्दी ख़राब हो जाता है। इसी के लिए बहुत ही अच्छी टिप लेकर आई हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, कोई एक कांच का जार लेना है, जिस हिसाब से आपको अदरक स्टोर करना है उसी के हिसाब से आप जार ले लें। अब इसी जार के अंदर जितना भी अदरक स्टोर करना चाहते हैं आप अदरक जार के अंदर डाल दें। अब ऐसे ही स्टोर नहीं करना है, बल्कि इसके अंदर हमें एक से डेढ़ कप के करीब पानी डाल देना है और उसके बाद जार का ढक्कन बंद करके आप इसे फ्रिज में स्टोर कर लें।
आप देखेंगे आपका अदरक लंबे समय तक ऐसे ही फ्रेश मिलेगा। I hope कि आपको ये टिप पसंद आई हो। तो चलिए आज की वीडियो मैं यहीं पर एंड करती हूँ। अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।